Hello dear students, I welcome you all on AEC Plus digital platform of advance engineering classes. आप सभी का स्वागत है Steel Structure की शॉर्ट सीरीज के अंदर, जहां पर हम प्रैक्टिस कर रहे हैं SSC JE Mains 2023 के लिए स्टील सब्जेक्ट। यहां पर आपको जो पॉइंट्स हैं वो नोट करते जाना है, जो भी नए पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं रिवाइज करना है अपने शॉर्ट नोट के साथ। क्वेश्चंस प्रैक्टिसिंग मैं लेकर चल रहा हूं, आपको सिर्फ सीरीज को कंटिन्यूसली फॉलो करना है और आपका सब्जेक्ट स्टील इस सीरीज से खत्म होते ही कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको रिवीजन में मेरी हेल्प की रिक्वायरमेंट है तो AEC Plus application पे available practice plus revision batch है, जिसमें आपको मिलेगा 200 से भी अधिक आवर्स के लेक्चर मॉड्यूल्स, 3000 से अधिक क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेशन, 100 से अधिक टेस्ट की टेस्ट सीरीज और साथ में डाउनलोडेबल नोट्स जो पीडीएफ रहेंगे वो आप इनके लास्ट में डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आप रिवाइज कर पाए। सेशन में आगे बढ़ेंगे, लेक्चर नंबर 2 एंड टॉपिक है डिजाइन ऑफ कनेक्शंस। तो कनेक्शन से क्वेश्चंस हम यहां पर प्रैक्टिस कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, in a riveted joint failure will occur due to which one of the following? Shear failure of rivet, bearing failure of rivet, tearing failure of plate या minimum load value of shearing, bearing और टीयरिंग। तो सही आंसर है डी ऑप्शन। जो जॉइंट का फेलर होता है उसमें टोटल 8 प्रकार के फेलर होते हैं, जिसमें से 3 जो फेलर होते हैं वो रिवेट के होते हैं और उन 3 में से वहीं पर 5 जो फेलर होते हैं वो मेंबर प्लेट के होते हैं। ये 3 फेलर कौन-कौन से होते हैं रिवेट के? इसमें से एक तो आता है शियरिंग फेलर ऑफ रिवेट, ठीक है, दूसरा आता है बियरिंग फेलर ऑफ रिवेट जिसको क्रशिंग फेलर भी बोलते हैं, और एक आता है bending of rivet. Bending of rivet तब होता है जब ग्रिप लेंथ ज्यादा होती है, बियरिंग तब होता है जब आपका रिवेट कमजोर है और प्लेट स्ट्रॉन्गर है, और शियरिंग फेलर ऑफ रिवेट तब होता है जब डायमीटर सुटेबल ना हो। मेंबर में जो फेलर होते हैं उसमें एक होता है टीयरिंग फेलर ऑफ प्लेट, ये तब होता है जब आपका पिच बहुत कम आपने दी हो। एक होता है शियरिंग फेलर, ये तब होता है जब एंड डिस्टेंस या एज डिस्टेंस प्रॉपर ना हो। एक और होता है स्प्लिटिंग फेलर, ये भी तब होता है जब एज या एंड डिस्टेंस प्रॉपर ना हो। और एक होता है यहाँ पे बियरिंग फेलर ऑफ प्लेट, ये वाला तब होता है जब प्लेट कमजोर और रिवेट स्ट्रॉन्गर। इसके अलावा साथ में एक और फेलर यहां पर होता है ब्लॉक शियर फेलर, जिसमें टीयरिंग फेलर और शियरिंग फेलर, यानी ये दो फेलर जब एक साथ होते हैं और टेंसाइल और शियर क्रैक आता है 90 डिग्री पे, तब ब्लॉक शियर फेलर होता है। जो ब्लॉक शियर फेलर है ये सिर्फ टेंशन मेंबर के अंदर ही देखने को मिलता है, ओनली इन टेंशन मेंबर। तो यहां पर से अगर हम प्रॉपर कोडल प्रोविजन को फॉलो करें तो हम बियरिंग को रोक सकते हैं। प्रॉपर एज एंड डिस्टेंस हम दें तो हम शियरिंग, स्प्लिटिंग, बियरिंग को रोक सकते हैं। तो अल्टीमेटली ब्लॉक शियर फेलर सिर्फ टेंशन में होता है। तो हमें मेनली जो जॉइंट को चेक करना होता है स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट, वो शियरिंग, बियरिंग और टीयरिंग फेलर ऑफ प्लेट, इन तीन में ही चेक करना होता है। इसलिए शियरिंग में जो स्ट्रेंथ है, जो लोड कैपेसिटी है, बियरिंग में जो स्ट्रेंथ है और टीयरिंग, उनका जो मिनिमम होगा वही स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट होगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? D option. Next is when the effect of wind or earthquake load is considered in the design of the rivets and the bolt for steel structure, by what percentage the permissible stress may be exceeded. तो इसमें ध्यान रखना है कि स्टेटिक लोडिंग सिचुएशन में जो वैल्यूज हमने पढ़ी है, जैसे स्टेटिक लोडिंग में हमने पढ़ा हुआ है परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यूज, मेंबर के लिए अगर हम बात करें तो अगर बियरिंग कंडीशन है, परमिसिबल बियरिंग है, तो बियरिंग के लिए वैल्यू कितनी पड़ी है? 0.75 एफ वाई। उसके बाद जो डायरेक्ट टेंशन कंप्रेशन है वहां पड़ा है 0.60 एफ वाई। जो बेंडिंग कंप्रेशन टेंशन है उसमें पड़ा है 0.66 एफ वाई। वहीं पर जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है उसके लिए हमने पढ़ा है 0.45 एफ वाई, और जो एवरेज शियर स्ट्रेस है उसके लिए हमने पढ़ा है 0.40 एफ वाई। अब ये स्टेटिक लोडिंग का है, ऐसे रिवेट्स के लिए भी पढ़ा है। पावर ड्रिवन रिवेट है तो हंड्रेड, हंड्रेड, थ्री हंड्रेड है ना। जो रिवेट्स के अंदर जो रिवेट्स होते हैं वहां पर हमने पढ़ा हुआ है सिग्मा एसपी, सिग्मा एटी और sigma BP, allowable permissible shear, permissible bearing और अलाउबल टेंशन। तो ये है hundred, hundred, three hundred for power driven rivet, और वहीं पे शॉप ड्रिवन में ये है 80, 80, 250। तो ये हो गया मेंबर का, ये हो गया रिवेट्स का। पर ये वैल्यूज तब है जब आपका स्टेटिक लोडिंग है। अगर डायनामिक लोडिंग है, विंड लोड, अर्थक्वेक लोड आ रहा है, तो ऐसे केस में आईएस कोड बोलता है कि परमिसिबल स्ट्रेस जो है उनको आप बढ़ाएंगे, और परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू कनेक्टर्स जो हैं, कनेक्टर्स जो हैं उनमें आप बढ़ाएंगे 25%, और वहीं पर जो मेंबर हैं उनके अंदर आप बढ़ाएंगे 33% या 33 इज टू एग्जैक्ट जो है एग्जिट जो है वो है thirty three one by three percent. ठीक है, याद कैसे रखना है, कनेक्टर्स कमजोर होते हैं तो वहां पे ज्यादा नहीं बढ़ाना है वरना काफी सेफ्टी कम हो जाएगी। तो कनेक्टर्स में 25 और मेंबर में 33%। तो इसका सही आंसर क्या होगा, किसके लिए पूछा है, परमिसिबल स्ट्रेस में भी एक्सीड, तो किसके लिए पूछा है, when the effect of wind or earthquake is considered in the designing of the rivet and bolt, तो कनेक्शन के लिए पूछ रहा है, कनेक्शन में कितना बढ़ाते हैं, 25%, यानी B will be the correct answer. Next is a 6 mm thick mild steel plate is connected to an 8 mm thick plate by 16 mm diameter shop rivet. तो डायामीटर रिवेट का हमें दे रखा है 16, मतलब जो होल डाया है वो हो जाएगा 17.5। ठीक है, आगे बोला है कि हमारे पास जो प्लेट है एक 6 mm थिक प्लेट है और वहीं पर एक 8 mm थिक प्लेट है और दोनों को कनेक्ट कर रखा है, कुछ नहीं बोला है, इसका मतलब हम लैप जॉइंट मान लेंगे। तो ये 8 mm की प्लेट है और ऐसे हमने रिवेट से इसको कनेक्ट कर रखा है। यहां पर ये बोल रहा है what is the number of rivet required to carry an 80 kilo newton load, मतलब डिजाइन लोड हमें दे रखा है 80 किलो न्यूटन। अब इसमें अगर हमें नंबर ऑफ रिवेट्स निकालें तो नंबर ऑफ रिवेट्स के लिए फॉर्मूला क्या होता है, load divide by rivet value. Load तो हो गया 80, रिवेट वैल्यू निकालना पड़ेगा। रिवेट वैल्यू कैसे निकालते हैं, रिवेट वैल्यू का फॉर्मूला होता है minimum of shearing strength and bearing strength. तो मिनिमम ऑफ, अब शियरिंग स्ट्रेंथ का फॉर्मूला क्या है, तो शियरिंग स्ट्रेंथ का यहां पर फॉर्मूला है नंबर ऑफ शियर प्लेन, तो नंबर ऑफ शियर प्लेन तो होगा 1 into pi by four into phi dash का स्क्वायर इंटू सिग्मा एसपी। और जो परमिसिबल, जो बियरिंग स्ट्रेंथ का फॉर्मूला होता है, क्रशिंग स्ट्रेंथ, वो होता है फाई डैश मतलब 17.5 इंटू टी मिनिमम, दोनों में से मिनिमम थिकनेस कौन है 6, और इंटू में sigma BP, phi dash T minimum sigma BP. इसमें जब रखेंगे तो कितना आंसर आ रहा है उसको चेक करते हैं। पावर ड्रिवन शॉप है तो सिग्मा एसपी 100 होगा और ये होगा 200, अ, 300। जरा वैल्यूज निकालते हैं कितनी आ रही है, टू सत्रह पॉइंट पांच का स्क्वायर इंटू हंड्रेड, तो ये आ रहा है 23.88 किलो न्यूटन। और अगर बियरिंग निकालें तो 17.5 into six into three hundred. Single shear plane में आप ध्यान रखना हमेशा शियरिंग ही कम आता है, तो इन दोनों में से जो मिनिमम है वो शियरिंग हो गया, इसलिए यहां पर रिवेट वैल्यू 23.88। अगर हम 80 किलो न्यूटन में डिवाइड कर दें 23.88 का, कितना आंसर आता है, 80 divided by 23.88, this comes out to be 3.35। और 3.35 पूछा है, बोला है, मतलब रिवेट की संख्या कितनी होगी, 4। सो सही आंसर यहां पर होगा C option 4। Next is which one of the following is the most critical rivet in the joint shown in the figure below. इस डायग्राम में मोस्ट क्रिटिकल रिवेट कौन है? देखिए यहां पर समझना, सबसे पहली बात मोस्ट क्रिटिकल रिवेट में दो रूल्स होते हैं। पहला रूल ये बोलता है, पहला रूल ये बोलता है कि मोस्ट क्रिटिकल वो होगा which is farthest, farthest from CG of rivet और बोल्ट ग्रुप, जो सीजी से, ग्रुप के सीजी से दूर हो। अगर डायग्राम में देखें तो ग्रुप का जहां सीजी आएगा वहां से 4, 3, 2 और 1 सबसे दूर है, मतलब ये सब तो मोस्ट क्रिटिकल हो ही नहीं सकते बीच वाले। अब इन सब में से हमारे पास 4 ऑप्शन बच जाते हैं। इसमें भी ध्यान रखना है, दूसरा रूल है रूल नंबर 2 जो है यहां पर, रूल नंबर 2 बोलता है which is nearest to the CG of load. अब पहले रूल के पास होने के बाद जितने बचे, अब उनमें से जो लोड के सीजी के पास हों वो मोस्ट क्रिटिकल होंगे। तो लोड की सीजी के पास में लोड इधर से लग रहा है तो 3 एंड 4 बचते हैं, मतलब हमें मेनली चेक करना है 4 एंड 3 को। अब हम 4 को चेक करते हैं। अब जिसका एंगल देखेंगे, क्योंकि लोड इंक्लाइंड है, अगर लोड वर्टिकल होता, ऐसा लोड होता यहां पर, तो हम बाय डिफॉल्ट आंसर 4 बोल देते, बट लोड इंक्लाइंड है इसलिए अब 3 एंड 4 को चेक करना पड़ेगा। अब अगर हम 4 वाले को देखें, ये इसका यहां पे मान लो ग्रुप का सीजी है, तो इसमें एक फोर्स तो आएगा एफडी, एफडी की डायरेक्शन मान लो ऐसी कुछ होगी, ये एफडी हो गया। साथ में एफटी देखेंगे टॉर्शन फोर्स, और टॉर्शन फोर्स क्या होता है, रेडियस के परपेंडिकुलर टॉर्क की दिशा में, टॉर्क हमारा ऐसा आ रहा है, तो यहां पर एफटी की डायरेक्शन ये होगी। एफडी एफटी के बीच का एंगल आपको दिख रहा है थोड़ा कुछ है। अब वहीं पर आप कंपेयर करना किसके लिए, थर्ड वाले के लिए। ये हमारा यहां पर थर्ड वाला रिवेट है और ये सीजी हो गया, ठीक है, रेडियस के परपेंडिकुलर टॉर्क की दिशा में, मतलब इसका तो एफटी इधर आएगा, एफटी रेडियस के परपेंडिकुलर, ठीक है, साथ में लोड की भी डायरेक्शन ऐसी है, मतलब एफडी भी इधर आएगा। अब अगर आप देखें तो इसमें जो एंगल बन रहा है एफडी एफटी के बीच में वो सबसे कम है, तो चूंकि थर्ड वाले का एंगल कम है इसलिए उसका कॉस थीटा ज्यादा होगा, और कॉस थीटा ज्यादा होगा तो उसमें रिजल्टेंट फोर्स एफ आर ज्यादा आएगा। इसलिए इन सब में से जो मोस्ट क्रिटिकल है वो नंबर थर्ड वाला होगा। एंगल भी देखना है, एकदम वैल्यू नहीं निकालनी है, पर आप एंगल को फील तो कर सकते हैं, इसमें ज्यादा आ रहा है, इसमें कम आ रहा है, इसलिए third will be the most critical. Next is a bracket has been attached to the flange of the column as shown in the figure. What is the maximum force in the bolt? ऐसा ब्रैकेट प्लेट लगी है, यहां से भी लोड लगा है P हंड्रेड, यहां से भी लोड लग रहा है P इंटू हंड्रेड। देखो अगर मैं इस लोड को सीजी पे ट्रांसफर करूं तो एक तो P का ऐसा लोड आएगा यहां पर, और साथ में एक कपल आएगा P इंटू हंड्रेड का, राइट, P इंटू हंड्रेड। साथ में इस P इंटू हंड्रेड को यहां ट्रांसफर करूं तो एक P का ऐसा अपवर्ड लोड आएगा और साथ में ऐसा एक मोमेंट आएगा और वो आएगा P इंटू हंड्रेड का। मतलब फाइनल कंडीशन क्या बनेगी बच्चों? फाइनल कंडीशन ये बनेगी कि हमारे पास जो प्लेट है उस प्लेट में हमारे पास यहां पर चार ऐसे बोल्ट हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें भी चार बोल्ट के अंदर आपका डायरेक्ट फोर्स जो आ रहा है, ऊपर का पी नीचे का पी कट गया, तो नेट सिर्फ यहां पर मोमेंट बचेगा। अच्छा, इसकी जो डायरेक्शन है इसकी भी वही है, सेम है, दोनों ऐड हो जाएंगे, तो मोमेंट यहां पे हो जाएगा टू पी इंटू हंड्रेड का, मतलब टू हंड्रेड पी का तो मोमेंट हो जाएगा, क्योंकि hundred P plus hundred P two hundred P. अब यहां पे सिर्फ टॉर्क आ रहा है, अगर सिर्फ टॉर्क आ रहा है तो हर एक रिवेट के अंदर सिर्फ एक ही फोर्स आएगा और वो कौन होगा, एफ टी। अब चूंकि एक ही फोर्स है तो यहां पे जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वही, वह भी एफ टी ही होगा। चार ही है तो इसमें सिर्फ जो मैक्सिमम फोर्स पूछा है, मैक्सिमम फोर्स तो हमें सबसे पहले मोस्ट क्रिटिकल ढूंढना पड़ता है। क्योंकि चारों में सिर्फ एफ टी है और चारों ही दूर हैं तो सभी में एफ टी सेम आएगा, अलग-अलग निकालने की जरूरत नहीं, किसी भी एक में निकाल लो। अब डायग्राम में जो गिवन इंफॉर्मेशन है ध्यान से देखें तो ये है थर्टी एम एम, मतलब यहां से यहां की डिस्टेंस है थर्टी और ये डिस्टेंस है फोर्टी, ये फोर्टी है, मतलब ये जो डिस्टेंस है वो बनेगी फिफ्टी। तो अगर यहां पर हम देखें हमारे पास रिवेट है, उसकी ये जो डिस्टेंस है आर वो हो गई फिफ्टी, ठीक है, और इसमें हमें निकालना है एफ टी जो रेडियस के परपेंडिकुलर होगा। तो एफ टी का फॉर्मूला क्या होता है, जितना भी आपका टॉर्क है टॉर्क इनटू आर अपॉन सबके आर के स्क्वायर का सम। तो टॉर्क कितना हो गया, two P into hundred, radial distance कितनी है 50, और अगर आप ध्यान से देखें तो सबकी रेडियल डिस्टेंस सेम है, तो हम यहां पे क्या करेंगे, 50 का स्क्वायर प्लस 50 का स्क्वायर प्लस 50 स्क्वायर प्लस 50 प्लस चार बार, या फिर 4 इंटू फिफ्टी स्क्वायर, इससे ये कैंसिल हो गया, ठीक है, 50 से गया 2 टाइम्स और 2 और 2 से कट गया 4, तो आंसर आ गया पी किलो न्यूटन। मतलब जो टॉर्शनल फोर्स आया वो कितना आया पी, यानी यही आपका इसमें रिजल्टेंट फोर्स भी जो सभी में आएगा मैक्सिमम एफ आर सभी सेम में सेम आएगा, और वो कितना आएगा पी किलो न्यूटन। तो इसका सही आंसर है P kilo newton. Next question है what is the maximum permissible longitudinal pitch in staggered riveted arrangement. देखो अगर चेन अरेंजमेंट है तो चेन अरेंजमेंट के अंदर जो मैक्सिमम पिच परमिटेड है, मैक्सिमम पिच और गेज प्लेट सेक्शन में, ठीक है, अगर रोल्ड सेक्शन है तो मतलब रोल्ड एंगल सेक्शन है तो रोल्ड सेक्शन में है हजार एम एम टेंशन में और कंप्रेशन में है 600 एम एम, ये मैक्सिमम पिच हो गया। वहीं पर अगर प्लेट सेक्शन है तो प्लेट के अंदर है टेंशन मेंबर में 16 टी मिनिमम और 200, कंप्रेशन मेंबर में है 12 टी मिनिमम और 200 एम एम, वो भी तब जब एक्सपोज टू कोरेजन। अगर नॉट एक्सपोज्ड है टू दी कोरेजन, कोरेजन के चांसेस नहीं है, तो यही वैल्यू हर केस में 32 टी या 300 एम एम हो जाएगी। Expose to corrosion, expose to atmosphere है तो 16 टी 12 टी, नहीं है तो 32 टी 300। अब इसी में आईएस कोड ने बोला कि अगर स्टेगर्ड अरेंजमेंट हो या डायमंड अरेंजमेंट हो तो ऐसे केस में जो चेन अरेंजमेंट की वैल्यूज हमने पढ़ी है हर केस में, उनको 50% बढ़ा देने का है। मतलब अगर कोरेजन नहीं हो रहा है तो यही वैल्यू अब कितनी हो जाएगी, 16 का अगर डेढ़ बढ़ाएंगे तो ये 24 टी और 300 हो जाएगा। कंप्रेशन मेंबर में यही वाली वैल्यू 18 टी और 300 हो जाएगा। और अगर कोरेजन है तो तो इसमें नहीं बढ़ाना, ये तो 32 टी और 300 ही रहेगा। अब अगर ध्यान से देखें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, मैक्सिमम कितना परमिट करा। ऑप्शन देखो 500, 400, 300, 100। तो स्टेगर्ड में मैक्सिमम कितना परमिट करा हमने हर केस में, 300 mm। So C will be the correct answer.
Next is what is the ratio of permissible bearing stress in power driven shop rivet. Power driven shop में परमिसिबल बियरिंग की जो वैल्यू होती है वो होती है 300 मेगापास्कल। आगे to the yield stress of mild steel, mild steel का जो यील्ड स्ट्रेस होता है उसकी वैल्यू होती है 250 मेगापास्कल। अब इसको अगर हम सॉल्व करें तो ये आ जाएगा 5 6 30 एंड 5 5 25, यानी 1 पॉइंट समथिंग। 6 डिवाइड बाय 5 कितना आएगा 1.2। अब 1.2 ऑप्शन में है क्या? नहीं है, ये तो हो नहीं सकता, ये भी नहीं, ये भी नहीं, तो फिर हम ए को आंसर मानेंगे कि भाई लगभग हम बोल सकते हैं 1 के आसपास, नियर अबाउट 1। ठीक है, अगर वहीं पर ये power driven hand driven shop rivet बोलता, hand driven, hand driven shop rivet बोलता, तो उसमें जो परमिसिबल बियरिंग है अपॉन यील्ड स्ट्रेस, तो परमिसिबल बियरिंग वहां पे आपका 250 है और यहां पर भी 250, तब ये जरूर एग्जिट आंसर 1 हो जाता। पर शॉप बोला है तो हो सकता है क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक हो, यहाँ पे पावर ड्रीवन की जगह हैंड ड्रीवन आना था, तो ठीक है, जो ज्यादा करेक्ट है वो है ए ऑप्शन। ठीक, सही आंसर क्या होगा? A option. Next is how are structural member composed of two angle back to back connected throughout their length. अगर जैसे मान लो कि हम कहीं पे कनेक्शन कर रहे हैं और दो एंगल सेक्शन हमने यूज करें, तो इनको हम पूरी लंबाई में कनेक्ट कैसे करते हैं? तो इनको जब हम कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे बीच में रिवेट लगाते हैं, और जो बीच में रिवेट लगाते हैं इन रिवेट को हम टेक रिवेट या स्टिच रिवेट बोलते हैं। यहां जो रिवेट लगते हैं जो कनेक्शन पे लगाए जाते हैं, इन रिवेट को नॉर्मल रिवेट कहा जाता है। नॉर्मल रिवेट जो कनेक्शन पर मौजूद होते हैं। और अगर बिल्टअप सेक्शन है, दो मेंबर हैं और वो मिलकर एक काम करें, आप ऐसा चाहते हैं कि वो दो मिलकर एक सिस्टम की तरह काम करें, तो उसके लिए टेक या स्टिच रिवेट या बोल्ट लगाए जाते हैं। तो सही ऑप्शन होगा D option by tacking rivets. Which one of the following is correct? The permissible stress in weld are usually taken as. Weld में परमिसिबल स्ट्रेस क्या लिया जाता है? देखो वेल्ड दो प्रकार के होते हैं। अगर हम बट वेल्ड की बात करें तो बट वेल्ड का परमिसिबल स्ट्रेस होता है 0.6 एफ आई। वहीं पर अगर फिलेट वेल्ड की बात करें तो फिलेट वेल्ड में हम परमिसिबल स्ट्रेस कभी-कभी 0.4 एफ आई लेते हैं इन एब्सेंस ऑफ डेटा, कभी-कभी एग्जाम वाले one zero, one zero eight megapascal या 110 मेगापास्कल भी मानते हैं।
और मेंबर के जो परमिसिबल है वो तो अलग अलग है। बियरिंग की बात करेंगे तो 0.75, डायरेक्ट टेंशन कंप्रेशन में 0.6, बेंडिंग में 0.66, सब में अलग अलग है। तो अब ऑप्शन क्या है? पेरेंट बॉडी की स्ट्रेंथ से परमिसिबल से कम होगा, बराबर होगा, ज्यादा होगा, कुछ भी हो सकता है। डिजायर्ड वैल्यू, देखो डिजायर्ड वैल्यू ऑप्शन गलत है क्योंकि बट फिक्स्ड है, बस बट में इतना लेना है, फिलेट में इतना लेना है। <coughs> पेरेंट बॉडी से ज्यादा है ये भी नहीं बोल सकते, <coughs> बराबर है ये भी नहीं बोल सकते, तो फिर इसलिए एलिमिनेशन के अकॉर्डिंग सही आंसर क्या होगा? ए आंसर है ना। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि पेरेंट बॉडी में ज्यादा ही लेते हैं हर बार, पेरेंट बॉडी में भी शियर में इतना लेते हैं और पेरेंट बॉडी में भी टेंशन कंप्रेशन में इतने ही लेते हैं, but as per the convenience, as per the option हम इसका सही आंसर क्या मानेंगे? लेस ऑप्शन, कम होगा। फॉर फील्ड रिवेट, ये, ये स्टेटमेंट भी आईएस कोड का, the permissible stresses in a weld shall not exceed allowable stress for parent metal. उसे एक्सीड नहीं करना चाहिए, मतलब कम हो सकता है, बराबर हो सकता है, हमें एक सिलेक्ट करना है, इसलिए हम लेस वाले पे सिलेक्ट करेंगे। For filled rivet the permissible stresses are reduced by what percentage? हमने पढ़ा है पावर ड्रिवन है और शॉप है, तो 100, 100, 300, क्या क्या परमिसिबल शियरिंग, अलाउबल टेंशन और परमिसिबल बियरिंग स्ट्रेस। ऐसी अगर हैंड ड्रिवन है तो यहां पर है 80, 80, 250, बट ये भी किसके लिए? It is only for shop rivet. वहीं पर अगर फील्ड की बात है तो आईएस कोड बोलता है इन सारी वैल्यू को 10% डिक्रीज करना पड़ेगा थोड़ी सेफ्टी बढ़ाने के लिए, तो सही आंसर होगा 10%। और यही चीज अगर वेल्ड में पूछी जाती तो वेल्ड के केस में फील्ड वाले केस में 20% डिक्रीज करते हैं, मतलब रिवेट में 10%, वेल्ड में 20%। Next is a steel plate is 300 mm wide and 10 mm thick. A rivet of nominal diameter of 16 mm is driven into it. Net sectional area पूछा तो नेट एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? पिछले वाले क्वेश्चन में, लेक्चर में हमने किया था सेम इसी प्रकार से क्वेश्चन। विड्थ कितना है? 300 mm। यहां पर अ रिवेट बोला है, मतलब एक रिवेट हो गया। नॉमिनल डाया कितना है? 16 है, तो होल डाया कितना होगा? 17.5, तो ये आ गया 17.5। ऐसे क्वेश्चन में ये भी देखना, नेट एरिया पूछ रहा है कि नेट विड्थ, तो ये नेट एरिया पूछ रहा है इसलिए टी आएगा। नेट विड्थ पूछता तो खाली इतना ही आंसर होता, थिकनेस नहीं आता। अभी थिकनेस भी करना है, थिकनेस कितनी है? 10। 300 में से अगर हम 17.5 माइनस कर दें, 300 माइनस 17.5 ये आ गया, और इंटू 10 तो ये आ जाएगा 2825 एम एम स्क्वायर। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, 2600 गलत, 27, 2830, 2825, लगभग ये आंसर सही है। So C will be the correct answer.
Next is what is the safe load P that can be transmitted by the fillet welded joint shown in the figure below if the safe allowable shear stress in the fillet weld is. यहाँ पे फिलेट वेल्ड हमें दे रखा है और फिलेट वेल्ड की साइज हमें दे रखी है 6, मतलब कि फिलेट वेल्ड में जो थ्रॉट थिकनेस है वो होता है के इंटू एस, ठीक है, के मान लेंगे 0.7 इंटू 6 मतलब 4.2। अब कितना मैक्सिमम लोड लगा सकते हैं हम, उतना ही लोड यहां पे लगा सकते हैं जितना स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड होगा, स्ट्रेंथ ऑफ फिलेट वेल्ड होगा। स्ट्रेंथ ऑफ फिलेट वेल्ड का फॉर्मूला होगा effective length into throat thickness into allowable stress. जो इफेक्टिव लेंथ है वो कितनी है, यहां पर कितना है 60 एम एम, फिर ये कितना है 50 एम एम और फिर ये कितना है 60। वैसे तो जो लेंथ दे रखी होती है एक्चुअल लेंथ होती है और इफेक्टिव का फॉर्मूला होता है actual minus two S, but वो कम भी करेंगे तो हमें तो ऑप्शन अगर देख लो आप वैसे भी दूर दूर हैं तो उतने में हमारा आंसर आ जाएगा। तो हम पूरी इफेक्टिव लेंथ कितने मानेंगे, 60 प्लस 60 120 प्लस 50 यानी 170 एम एम, ये आ गया 4.2। और अलाउबल स्ट्रेस क्वेश्चन में दे रखा है 108 मानना है फिलेट वेल्ड के लिए। मल्टीप्लाई करते हैं कितना आंसर आ रहा है। So this is 170 into 4 into 108, this comes out to be 77.11, 77.11। अगर मान लो कि हम इसमें ये इफेक्टिव लेंथ देते हैं, इफेक्टिव लेंथ का फॉर्मूला क्या होता है, एक्चुअल माइनस टू एस, तो भी ये आंसर लगभग आपका जो आता है वो 75 74 के आसपास आता। ऑप्शन देख लो आप, साफ साफ दिख रहा है सी ऑप्शन, ठीक। Next is a bolted designated as hex bolt M16 70 NL will have. तो इसमें M का मतलब क्या है, देखो M का मतलब होता है मटेरियल, साथ में 16 का मतलब होता है नॉमिनल डाया, तो इसका होल डाया कितना हो जाएगा 18 mm। जब 16 से 24 के बीच में नॉमिनल डाया हो तो 2 mm बढ़ाते हैं, 12 से 14 में 1 बढ़ाते हैं, 27 के ऊपर 3 बढ़ाते हैं। ये 71 का मतलब होता है लेंथ ऑफ द बोल्ट, ये बोल्ट की लंबाई है, बोल्ट कितना लंबा होगा, ठीक है। और साथ में यहां पर बोल्ट का ग्रेड भी लिखा होता है, तो ग्रेड लिखा है मान लो 4.6, तो उसका होता है फर्स्ट में अगर हम 100 का मल्टीप्लाई करेंगे तो बोल्ट का हमें अल्टीमेट स्ट्रेंथ देगा। और साथ में जो ये लिखा होता है जीरो पॉइंट सेकेंड टर्म, इसका मतलब होता है अगर इसका मल्टीप्लाई हम अल्टीमेट में कर दें तो ये आ जाएगा 240, भाई 400 इंटू पॉइंट सिक्स, तो वो हमें यील्ड स्ट्रेंथ देता है बोल्ट का। मतलब जो ग्रेड लिखा उसमें फर्स्ट टर्म में 100 करेंगे तो अल्टीमेट मिलेगा, और सेकंड टर्म में उसका अल्टीमेट के साथ शादी कराएंगे तो उससे यील्ड स्ट्रेंथ मिलेगा।
अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ये क्या बताना चाह रहा है? बोल्ट का डाया 60 एम एम है, सही है। बोल्ट का डाया 70 गलत, लंबाई 70 है, लंबाई 16 है, गलत। क्रॉस सेक्शनल एरिया नहीं, क्रॉस सेक्शनल एरिया भी दो प्रकार का होता है। शेंक का एरिया बोला बोल्ट का तो वो होता है pi by four into D square, और अगर नेट एरिया बोला मतलब थ्रेडिंग वाला एरिया बोला तो वो होता है point seven eight into pi by four D square. D कितना लेंगे? 16। तो इसका सही आंसर क्या होगा? A option. Next is a structural member carrying a pull of 700 kilonewton is connected to a gusset plate using rivets of 20 mm diameter. Rivets का डायामीटर दे रखा है 20 mm, तो रिवेट का होल डाया हो जाएगा 21.5, 25 तक हम 1.5 mm जोड़ते हैं। If the pull required for shearing the rivet, मतलब shearing strength है 60, then to crush, crush मतलब bearing is 35, then free tension, tensile strength is 70 kilonewton per pitch, then the number of rivet required, कितने रिवेट लगेंगे? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। इसमें से स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट कितना होगा? स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट होगा इन तीनों का मिनिमम, तो 60 35 70 में से मिनिमम कौन है? 35। क्वेश्चन में बोला है कितना लोड लग रहा है, तो नंबर ऑफ रिवेट का फॉर्मूला, हमें नंबर ऑफ रिवेट पूछा है। अच्छा नंबर ऑफ रिवेट, तो नंबर ऑफ रिवेट का फॉर्मूला होगा total load divide by rivet value. इसमें स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट की जरूरत नहीं है, इसमें जरूरत है हमें मेन किसकी? रिवेट वैल्यू की। और रिवेट वैल्यू होता है इन दोनों का मिनिमम, तो इन दोनों का जो मिनिमम है वो है 35, इसलिए ये हो गया 700 अपॉन 35, ये हो गया 2 टाइम्स और 0, मतलब 20 will be the answer. So C option है ना। भले इसमें पर पिच लेंथ बोला हो, पर पर पिच के अंदर नंबर ऑफ रिवेट्स भी कितने आएँगे? 1 ही आएँगे, तो उससे आप लोड अपॉन रिवेट वैल्यू कर दें, that will be your answer. Next is the maximum longitudinal pitch allowed in bolt. मतलब इस क्वेश्चन में एक बात तो ध्यान रखना, अगर मान लो ये शियरिंग 35 से कम होती, 30 भी होती, तब भी 30 आंसर में नहीं लेते, 35 ही लेते, क्योंकि स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट 30 हो जाता। हमें लोड में रिवेट वैल्यू का डिवाइड करते हैं।
Next is the maximum longitudinal pitch allowed in bolted joint. Maximum pitch कितनी हम अलाउ करते हैं टेंशन मेंबर में हमने पढ़ा है, ठीक है। अगर चेन अरेंजमेंट है तो हमारे पास होता है sixteen T two hundred M M, और वहीं पर स्टेगर्ड पिच है तो स्टेगर्ड पिच में हम रखते हैं इसका फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा, मतलब ट्वेंटी फोर टी और साथ में थ्री हंड्रेड एम एम। और अगर नॉट एक्सपोज टू एटमॉस्फेयर है तो बत्तीस टी और थ्री हंड्रेड एम एम ये मैक्सिमम पिच होती है। ऑप्शन की तरफ चलते हैं। वन सिक्सटीन टाइम डायमीटर गलत, थर्टी टू का डायमीटर गलत, सिक्सटीन टाइम थिकनेस सही है, बत्तीस टाइम थिकनेस नहीं, बत्तीस टाइम होता है बट कुछ नहीं बोला है तो हम हमेशा मान के चलेंगे एक्सपोज टू एटमॉस्फेयर। नहीं बोला है तब भी मान के चलना है, ये ध्यान रखना है कि सर बत्तीस भी तो हो सकता है, पर जब तक नहीं बोला है तब तक एक्सपोज टू एटमॉस्फेयर मान के चलना है। The effective length of the fillet weld, effective length का फॉर्मूला अभी हमने देखा है क्या होता है, actual length minus end return. और एंड रिटर्न जो होता है फिलेट वेल्ड में वो होता है हमारा two time the size of the weld, two time the weld size, मतलब effective minus total length minus two times the weld size. B will be the correct answer. Next is when the distance between center of the two adjacent rivet connecting the member subjected to either compression or tension exceeds the maximum pitch, then the additional rivet which are not subjected to calculated stress are known as. ये बोल रहे हैं कि अगर मान लो दो रिवेट के बीच की दूरी जो है वो मैक्सिमम पिच जो हमने पढ़ा है या मैक्सिमम गेज जो हमने पढ़ा है उसको एक्सीड करता है, ज्यादा हो रहा है, तो एडिशनल रिवेट जिन पे कैलकुलेटेड स्ट्रेस नहीं आएगा, जैसे जॉइंट पर जो होते हैं, जो रिवेट्स हमारे पास जॉइंट्स पर मौजूद होते हैं उनमें तो हम कभी भी ऐसा नहीं करेंगे, और ऐसे रिवेट्स को हम नॉर्मल स्ट्रेस बोलेंगे। और नॉर्मल स्ट्रेस में हमारा हमेशा स्ट्रेस आएगा जो हमने कैलकुलेट किया है। नॉर्मल स्ट्रेस नहीं, नॉर्मल रिवेट्स, नॉर्मल स्ट्रेस में हमेशा, नॉर्मल रिवेट में हमेशा स्ट्रेस वो आएगा जो हमने कैलकुलेट किया है, जो जॉइंट पर मौजूद है, और उनमें कभी हम एक्सीड नहीं होने देंगे। कोई भी दो रिवेट कहीं लगे हैं उनमें वो चीज एक्सीड हो रही है, स्ट्रेस नहीं आ रहे हैं, ऐसे रिवेट लोड के लिए नहीं बल्कि ऐसे रिवेट यूज करते हैं जब बिल्टअप मेंबर दो सेक्शन को ज्वाइन करने के लिए, और ऐसे रिवेट को हम टेक रिवेट बोलते हैं, और उनमें लोड वाला स्ट्रेस नहीं आता, इसलिए सही आंसर होगा टेकिंग रिवेट। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which are not subjected to calculate stress, तो सही आंसर टेक रिवेट है। टेक रिवेट ज्वाइंट पर नहीं, ज्वाइंट के बीच में होते हैं, तो उनमें लोड वाला स्ट्रेस नहीं आएगा।
For two plates of equal thickness, full strength of square edged fillet weld can be ensured if maximum size. देखो मिनिमम साइज जो होती है फिलेट वेल्ड की वो हम पता करते हैं थिकर मेंबर की थिकनेस से, मोटे मेंबर की थिकनेस से। वहीं पर जो मैक्सिमम साइज होती है वो हम पता करते हैं थिनर मेंबर की थिकनेस से। और इसका नियम ये होता है मैक्सिमम साइज का कि अगर स्क्वायर एज है, स्क्वायर एज फिलेट वेल्ड है, तो T minimum minus one point five subtract करेंगे। कैसे याद रखना है, स्क्वायर में एस आता है, एस मतलब सब्ट्रैक्शन। और वहीं पर अगर राउंड एज है, राउंड एज, तो राउंड एज के अंदर आता है T minimum into three by four, multiplying factor आ जाएगा राउंड एज में। सो इसका सही आंसर क्या होगा, 1.5 less than the plate thickness. Next is when the effect of wind or earthquake load is taken into account in the designing of the riveted connection, the permissible stress are increased by. ये फिर सेम वही क्वेश्चन है जो हमने पिछले सेशन में पढ़ा था। विंड और अर्थक्वेक है तो रिवेट के लिए कितना बढ़ाएंगे, 25% बढ़ाएंगे। और कनेक्टर्स, सॉरी मेंबर के लिए पूछते, स्ट्रक्चरल मेंबर के लिए कितना बढ़ाएंगे, तो आंसर होता है 33.33%। रिवेट्स कनेक्टर्स में बढ़ाएंगे 25%, तो C will be the correct answer. The effective throat thickness of fillet weld depend on, देखो इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस जो है इसका फॉर्मूला होता है K into size of the weld, और K कांस्टेंट है which is cosine function of half of the fusion angle. K की अलग अलग वैल्यूज भी होती हैं। अगर जो फ्यूजन एंगल है वो 60 से 90 है तो अलग वैल्यू है, 91 से 100 है तो अलग है, 101 से 106 है तो अलग है, 107 से 113 है तो अलग है, और 114 से 120 डिग्री है और 120 से 60 तक ही होता है तो अलग अलग वैल्यूज हैं। 60 से 90 में है 0.7, इसमें है 0.65, इसमें है 0.60, इसमें है 0.55 और इसमें है 0.50। क्लियर? तो अभी हमसे क्या पूछा है, effective throat thickness fillet weld की किस पे डिपेंड करेगी, तो एंगल बिटवीन फ्यूजन फेसेस, यानी A will be the correct answer. Clear है यहां तक? चलो तो बच्चों ये था हमारा सेकंड सेशन steel structure के ऊपर, और अब हम मिलेंगे नए टॉपिक से क्वेश्चन के साथ अगले, अगले जो भी हमारा नेक्स्ट चैप्टर है जैसे design of tension member, उसके क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो उसको शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और इसका जो पीडीएफ है वो आपको इस ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है। तो मिलते हैं ऐसे ही अगले इंपॉर्टेंट सेशन के अंदर, तब तक के लिए good bye and take care.